हेलो फ्रेंड्स, जय श्री राम। sonakirasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम लेके आ गए हैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही delicious dum aloo की रेसिपी। इसे सभी घरों में बनाया जाता है अलग-अलग स्टाइल से, लेकिन आज जो हमने आपके साथ स्टाइल ये शेयर किया है ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी होने वाला है। तो देर किस बात की, फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं। बस ये हमने छोटी-छोटी आलू ले ली हैं। ये इस साइज़ की आलू आपको नॉर्मल मार्केट में जब आप मंडी में या स-, सब्जी लेने जाते हैं ना, तो वहाँ पे ये अलग से ही मिलती हैं। तो आप ये ले लें, इससे दम आलू का टेस्ट और अच्छा आएगा और आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। बस हमने इसे धुल के अच्छे से एक प्रेशर सिर्फ हाई फ्लेम पे लगा लिया है और बस इन आलूओं को अब हम कर लेंगे अच्छे से fry. इसके लिए हमने सबसे पहले एक कढ़ाई में सरसों का तेल डाल के, ये देखिए हमने सरसों का तेल यूज़ किया है, हम कोई रिफाइंड यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो बस इन आलूओं को हमें fry कर लेना है। जब इसके ये थोड़े से गोल्डन ब्राउन से हो जाए ना, रेड रेड सा कलर, बस इत-, इस स्टेज तक हमें इसे अच्छे से fry कर लेना है। और इन आलूओं की जो साइज़ होती है ना, इससे इन्हें पकने में और इसके अंदर प्रॉपर तरीके से रस भी जाने में कोई दिक्कत नहीं होती। तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और इसको बनाने में भी बिल्कुल भी झंझट नहीं होता है। तो ये देखिए हमने आलू अपने fry कर लिए और जो तेल था ना, हमने उसमें से तेल बाकी साइड रख दिया है, आगे हम यूज़ करेंगे। और थोड़े से तेल में हमने 8 से 10 लहसुन की कलियां और 2 से 3 टुकड़े अदरक के डाल दिए और उसके साथ ही हमने 2 बड़ी प्याज रफली चॉप करके ऐड कर दी और उसमें 3 हमने लाल मिर्च डाल दी है। बस इसे हम कढ़ाई में थोड़ी देर 1-2 मिनट के लिए बस चला लेंगे और उसके बाद हमने 2 बड़े कटे टमाटर रफली चॉप ही हमें चाहिए, उसे भी हम अच्छे से डाल के मिक्स कर लेंगे और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक, आधा ही चम्मच बस, जिससे हमारे मसाले जो हैं जल्दी सॉफ्ट हो जाए, बिल्कुल टाइम ना लगे। हम इसे 5 से 10 मिनट के लिए ढक के कुक कर लेंगे अच्छे से, जिससे ये सॉफ्ट हो जाएंगे। बस ये देखिए, और फिर उनमें मसालों को बिल्कुल भी सॉफ्ट होने में टाइम नहीं लगता है। बस आप ध्यान दें कि इसे, इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दें। नमक से वाटर रिलीज़ होगा तो मसाले अच्छे से पक जाएंगे। तो बस ये मसाला हमारा हो गया है। हम इसे जार में ट्रांसफ़र करके रख देंगे साइड में थोड़ा सा ठंडा होने के लिए। अब हमने ली है कढ़ाई, अब आप उसी कढ़ाई में भी बना सकते हैं। हमने ये दूसरी कढ़ाई ली है और उसमें जो बचा तेल था ना, हम वही यूज़ करेंगे। और उसमें हमने डाल दिया तेज़पत्ता और जीरा, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, और थोड़े से सौंफ के दाने। सौंफ से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा उभर के आता है और बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी लगती है। तो इसका हम एक मिनट के लिए इसे चलाते हुए और अब हम इसमें एक छोटी सी प्याज चॉप करके इसमें ऐड कर देंगे तड़के में। अगर छोटी नहीं है, बड़ी है तो आप उसे हाफ कर लें, बस इतना ही चाहिए। और अब हमने जो पेस्ट लिया था ना, हमने उसे मिक्सी में पीस के और वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। बस ये देखिए हमने ये मसालों को अच्छे से, जो मसाले हमारे बचे ना उसमें हल्का सा पानी डाल के हम सारे मसालों को कढ़ाई में डाल देंगे और अब इन्हें जितना हो सके हम प्रॉपर अच्छे तरीके से भून लेंगे, क्योंकि मसालों को भूनने की भी अपनी ही एक टेक्निक होती है। और थोड़ा सा ही जब मसाले में बुलबुले आने लगे तब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच हमने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाली है और एक छोटा चम्मच हम इसमें आमचूर पाउडर और एक छोटा चम्मच हम इसमें जीरा पाउडर डाल देंगे और इन सबको मिला के अच्छे से हम अब मसाले को अच्छे से भूनेंगे। जितना अच्छा मसाला भुनेगा उतने ही अच्छी आपकी ये dum aloo की रेसिपी तैयार होगी। और यकीन मानिए ये बहुत ही टेस्टी लगती है स्वाद में। तो ये देखिए थोड़ी देर हम इसे ढक के पकाएंगे जिससे मसाले हमारे अच्छे से और जल्दी पक जाएं। बस इसे हमने पाँच से दस मिनट के लिए ढक दिया था। लो आप फ्लेम आपकी हमेशा लो ही रहे, क्योंकि मसाले जितने लो फ्लेम पे अच्छे भूनते हैं ना उतना ही टेस्ट निखर के आता है। तो बस इसे हमें देखिए हमारा मसाला देखिए भूनते भूनते इसका कलर कितना अच्छा हो गया है। अब इस स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे हरा कटा धनिया। धनिया थोड़ा सा मसाले में डालने पे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, तो आप ज़रूर ट्राई करें। और अब देखिए ये मसालों की साइड से ना ये तेल छोड़ने लगता है साइड साइड से। बस इतना ही हमें लगता है कि हमारा मसाला बिल्कुल परफेक्टली कुक हो गया है। तो बस अब इस स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी और फिर पहले अच्छे से मसाले को पूरा अच्छे से थोड़े से पानी में मिला लेंगे और फिर हम इसमें और पानी थोड़ा थोड़ा सा ऐड करेंगे। इस सब्ज़ी में टोटल हमने तीन से चार कप पानी यूज़ किया है। अगर आप बहुत एकदम ड्राई खाना चाहते हैं तो आप कम पानी यूज़ करें। हमने इसमें तीन से चार कप पानी यूज़ किया है, क्योंकि अभी ये अच्छे से कुक भी होगा तो ग्रेवी और डार्क होगी, तो इसलिए थोड़ा सा पानी आप हल्का सा बढ़ा के ही डालें। अब बस उसके बाद जब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे, फिर हम जो अपने आलू बॉयल करके रखे थे उसे तभी हम ऐड कर देंगे, जिससे ये ग्रेवी के साथ अच्छे से कुक होके पूरा अच्छे से इसके अंदर फ्लेवर आ जाए। तो बस दस मिनट के लिए हमने इसे ढक के पका लिया था और ये देखिए कितना बढ़िया अच्छे से कुक हो रहा है।
और हमने आधा थोड़ा सा नमक हमने मसाले में डाला था, तो उसी के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक फिर टेस्ट के हिसाब से डाल देंगे। और बस इसे हमें अब ज़्यादा देर नहीं कुक करना है, बस हम पाँच से सात मिनट के लिए इसे कुक करेंगे। इस स्टेज पे हमने इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल दिया है। गरम मसाला हमेशा आप लास्ट में ही डालें। तो बस इसे हम थोड़ा सा कट करके देख लेंगे कि पूरा अच्छे से इसमें एब्जॉर्ब हो गया है कि नहीं ग्रेवी। तो बस इतना ही हमें, और हमें ज़्यादा से ज़्यादा आलू डालने के बाद हमें 10 से 15 मिनट के लिए टोटली हमें कुक करना है इसे। और अब हम जब गैस को करने वाले हैं बंद, तो इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच देसी घी। इससे इस सब्ज़ी का फ्लेवर तो बहुत ही बढ़िया आ जाता है। और उसके बाद हम डाल देंगे इसमें हरा धनिया। तो देखिए ना कितनी बढ़िया ये सब्ज़ी लग रही है। और यकीन मानिए ये सब्ज़ी बहुत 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 ही टेस्टी लगती है। और अब हम गैस को कर देंगे बंद। और अब ये देखिए सब्जी का टेक्सचर कितना बढ़िया, कितना बढ़िया कलर लग रहा है ये सब्जी का। और ये छोटे-छोटे से आलू लग रहा है ना कि आप बिल्कुल अंडा करी खा रहे हैं, एक ग्रेवी आपने बनाई हो, तो बहुत ही अच्छी लगती है। हमने इसे अब देखिए कितने बढ़िया से सर्व कर दिया है। तो I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत अच्छी बनती है और बिना झंझट के। तो आलू दम आप जब भी बनाइए इस तरीके से बनाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने में बिल्कुल भी कंजूसी मत करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। मिलते रहेंगे न्यू रेसिपी के साथ। Thank.